Complete the following tiling patterns. यहाँ पे टाइलिंग पैटर्न्स दिए गए हैं, हमको कंप्लीट करना है। अब यहाँ पे इतनी स्मॉल स्मॉल टू ट्राइंग रेक्टेंगल्स वाली टाइल्स है, जिसमें हमको एक स्लेंटिंग साइड अलग तरफ से और एक सेकंड तरफ से, ऊपर लाइट पिंक है और नीचे डार्क पिंक है। इस तरह से हमने दो स्लेंटिंग लाइन वाली टाइल्स ली है। तो अब हमको इसको पैटर्न को कंप्लीट करना है। तो पहले हम जो फर्स्ट स्लेंटिंग लाइन वाला है उसका यूज़ करेंगे वो टाइल्स का, और हम जो लास्ट वाला है उस पर रख देंगे ताकि हमारा पैटर्न कंटिन्यू में रहे। इधर in this way we will keep it. This is our first tile which we are using. Now again we will repeat the second number tile. So second number की टाइल है वो हम यहाँ पे रिपीट करेंगे। इस तरह से हम यहाँ पे फिट कर देंगे तो हमारा ये पैटर्न हम कंटिन्यू रहेगा। सेम वे हम वापस से रिपीट करेंगे फर्स्ट वाली, हमारा सेकंड हो गया। अब यहाँ पे हम फर्स्ट वाली टाइल्स लेके वापस क्लिक करके हम यहाँ रख देंगे तो हमारा पैटर्न इस तरह से। आपको ये अपनी टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है। आपको कलर, कलर्स की हेल्प से, क्रेयॉन कलर की हेल्प से आपको ये फिल करना है। See the pattern I am using. देखो अब नीचे ऊपर की तरफ लाइट पिंक है तो हम यहाँ पे ऊपर की तरफ लाइट पिंक वाला लेके कलर कर देंगे। सेम वे अब यहाँ पे डार्क पिंक ट्रायंगल कंप्लीट हमारा ये। सेम वे स्टार्टिंग ट्रायंगल का हम लेंगे, यहाँ पे कंप्लीट कर देना वो आप picture. Now third point, complete this pattern, compare it with the pattern on page number 70 which also uses six sided shapes. What is the difference between the two? अब हमको यहाँ पे एक पैटर्न दिया है, उसको हमको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे देखो स्मॉल ट्रायंगल है और एक हेक्सागोन है। ओके, तो टोटल टू टाइल्स यूज़ किए, एक ट्रायंगल की और एक हेक्सागोन की, और इस तरह से पिक्चर हमने कंप्लीट करना है। अभी आपके लिए मैंने ये कंप्लीट कर दिया। अब हमको क्या करना है, जो पेज नंबर 70 पे पिक्चर है उसके साथ इसको कंपेयर करना है कि क्या डिफरेंस है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। अब ये आप ध्यान से देख लो, पेज नंबर 72 वाला आपने देख लिया। यहाँ पे ट्रायंगल और हेक्सागोन दोनों यूज़ किए हुए हैं। टोटल टू पैटर्न्स यूज़ है, one is small triangle and second tiles is hexagon. अब पेज नंबर 70 पे देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, ओनली हेक्सागोन वाली tiles, only one tiles is used और उसका पैटर्न।